36 गड़ में समाजवादी पार्टी का चुनाओ काम देख रहे सुनील यादो उत्रप्रदेश में विधान परशत के सदस्त हैं और पिछले एक महिने तक 36 गड़ में बिता करके लोटे हैं बात करते हैं कि 36 गड़ में समाजवादी पार्टी के क्या संभावनाएं क्या जो आद्वासियों के बीच काम कर रहे हैं गरीबों के बीच काम कर रहे हैं और बड़े पैमाने पर वहां दो कारिकोमों में राश्टी अधिक जी को समर्थन मिला उनके नाम पर ददस हजार से अधिक की भीडाई तो समभूनाय बहुत हैं हमारा गड़बंधन वहां खाता ख कांग्रेस को धंकी नहीं दी उन्होंने उससे पहले एक बात कही कि कांग्रेस के लोगों में जो कन्फ्यूजन है या घमन आ गया क्योंकि समाजवादी पार्टी के राश्टियत देग पूरी पार्टी ये चाहती थी कि जिस तरीके से महागडबंधन को लेकर कि इस देश म में महाज बना था और उस महागडबंधन की सुरुवात मानी अखलेस यादो जीने की उत्तर प्रदेश से चार-चार चुनाओ हराया मखवंत्री को हराया कैराना नूर पूर हराया तो एक जो वो गडबंधन का सरूब दिखा और उत्तर प्रदेश से एक मैसेज गया कि कांग्रेस संकेत होगा 2019 के जनादेस का लेकिन क्योंकि कांग्रेस कह रही कि हम वहां मजबूत हैं तो अकेले लड़ेंगे तो राश्टिया देख जी ने यह कहा कि कांग्रेस जब भी अपने आपको कमजोर महसूस करेगी तो उसके सबसे नजदिक अगर कोई उनको मिलेगा त कोई छोटे दल मिल करके हम लोग आसी में से 75 सीटे जी सकते हैं फिर हमें कांग्रेस की क्यों जरूरत पड़ेगी तो यह कांग्रेस को समझना है कि कांग्रेस की क्या भूमिका है मद्द परदेस आज आप जा रहे हैं शाम को और आपके राष्ट अध्यक्ष वहां जा चुके हैं आज यहां नेता जी का जनम दिन था मद्द परदेस का चुनाओ ज्यादा महत्तपूर्ण लग रहा है क्योंकि वहां पर वो इस कारक्रम में शामिल हुए बगर चले गए ह मानी राष्टी अध्यक जी नेता जी से आशिरवाद लेकर के नेता जी को बधाई दे करके और नेता जी की अनुमती से क्योंकि आज मद्द परदेस में राष्टी अध्यक्ष जी की कारक्रम लगे हैं तो नेता जी से आशिरवाद लेकर के गए हैं और नेता जी ने जो आ और अखलेश यादो भी इसको बहुत ही एहम मान रहे हैं शुनाव को कि वो आज डेता जिससे सुबह मिलने के बाद सीधे मद्रदेश चले गए हैं एटीबी के लिए लखनों से अखलेश दिवारी